हिंदू धर्म के अनुसार मृत्यु के बाद भी पूर्वजों की आत्माएं हमारे कल्याण के लिए सक्रिय रहती हैं। उन्हीं को जलाहार कराने के लिए एक निश्चित समय में उनकी पूजा अर्चना की जाती है ताकि वो सदैव हमारा उद्धार करते रहें। पूरे साल में गणपति पूजन के बाद और नवरात्रि से पहले प्रतिपदा से लेकर अमावस्या के बीच के पंद्रह दिन ऐसे आते हैं जो हमारे पूर्वजों से संबंधित होते हैं। इन पंद्रह दिनों में शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि पूर्वज जो हमारे पितृ होते हैं, हमारे घरों में आकर हमारे पास विचरण करते हैं। स्कंद पुराण में इस समय से जुड़ी कई सारी प्रतिक्रियाएं बताई गई हैं। उन प्रतिक्रियाओं के पूजा पाठ के साथ साथ यदि हम अपने पितरों को प्रसन्न करने के लिए केवल उनकी मनपसंद की कोई भी वस्तु या मिठाई या फल दान में दे दें और गंगा स्नान करें तो हमारे पितृ बहुत प्रसन्न होते हैं। पितृ पक्ष के इन पंद्रह दिनों में पितृ की जिस तिथि में मृत्यु हुई है उस तिथि में उनकी श्राद्ध पूजा की जाती है, जिसमें पूजा पाठ के बाद भोजन, वस्त्र इत्यादि पंडित को दान स्वरूप दिया जाता है और उनकी आत्मा की शांति की प्रार्थना की जाती है। यह सब कार्य इसलिए किए जाते हैं जिससे हमारे पितृ हमसे प्रसन्न रहें। पितृपक्ष में एक बहुत ही प्रचलित मान्यता है कि हम कोई भी नई वस्तु, नया कपड़ा, नया मकान, नई गाड़ी न खरीदें। पर यह एक भ्रांति है, क्योंकि यदि मैं अपने पुत्र या उसके पुत्र द्वारा किया गया कोई भी अच्छा कार्य होगा तो निश्चय ही मैं प्रसन्न होऊंगा। उसी प्रकार पितृ भी अपने वंशजों के शुभ कार्य से अति प्रसन्न होते हैं। देखा गया है कि अक्सर हम अपने पितरों को भूल जाते हैं और अपने ही मौज मस्ती में, खुशियों में, उमंग में व्यस्त रहते हैं, जबकि हमें हर अच्छे कार्य में अपने गुरु, अपने ईश्वर और अपने पितरों को अवश्य याद करना चाहिए। पितृ ही हमारे सबसे पहले देवता होते हैं, जिन्हें हमें हमेशा पूज्य समझना चाहिए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही आप लोग इस वीडियो में मेरे साथ बने रहे, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और जय हिंद दोस्तों।